हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ सूजी से बने chocolate cake recipe शेयर कर रही हूँ। बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है और बहुत कम सामान में बनके तैयार हो जाएगी। और इसी के साथ मैं चॉकलेट सिरप की रेसिपी भी आपके साथ शेयर कर रही हूँ, जिसमें हम चॉकलेट का यूज़ नहीं करेंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। और इससे पहले फ्रेंड्स, आपसे रिक्वेस्ट है, अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो केक बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक कप सूजी लिया है और एक कप ही हम यहाँ पे गुनगुना दूध लेंगे। आप ये मेजरमेंट कटोरी से भी कर सकते हैं, बस जितना सूजी लेना है उतना ही दूध लेना है और इन दोनों को एक साथ मिला के और 10 मिनट के लिए मैं ढक के रख दूँगी ताकि सूजी एकदम अच्छी तरह से फूल जाए। और यहाँ पे जब तक सूजी फूल रही है तब तक हम केक टिन को तैयार कर लेंगे। तो केक टिन के ऊपर मैंने बटर लगा दिया है और इसके ऊपर बटर पेपर रख दिया है और यहाँ पे मैंने कढ़ाई को प्रीहीट करने के लिए रख दिया है। और यहाँ पे देखिए सूजी अच्छी तरह से फूल चुकी है। तो अब मैं यहाँ पे आधे कप से थोड़ी सी ज़्यादा चीनी डाल रही हूँ और इन सबको मिला के और हम मिक्सी जार में डाल लेंगे। और मिक्सी जार को बस 10 से 15 सेकंड के लिए ही हम चलाएंगे ताकि एकदम स्मूथ पेस्ट हो जाए। ऐसा करने से सूजी का टेक्सचर नहीं आएगा केक में और ये बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगी। तो अब मैं यहाँ पे एक चौथाई कप कोको पाउडर डालूँगी और एक चौथाई कप मैदा डालेंगे। और ये रिकॉर्ड करना मैं भूल गई थी फ्रेंड्स, इसके लिए सॉरी। और अब मैं यहाँ पे चॉकलेट एसेंस डाल रही हूँ। तो यहाँ पे छः से सात ड्रॉप हम डाल देंगे चॉकलेट एसेंस। और अब मैं यहाँ पे तेल डाल रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने सनफ्लावर ऑयल लिया है। आप यहाँ पे कोकोनट या मस्टर्ड ऑयल नहीं डालिएगा क्योंकि उसमें बहुत तेज़ अपना सुगंध होता है, तो जिससे केक का फ्लेवर अच्छा नहीं आएगा। तो यहाँ पे हमें रिफाइंड ऑयल लेना है और ये भी एक चौथाई कप ही है। और इन सबको पहले हम एकदम अच्छी तरह से मिला लेंगे। तो यहाँ पे देखिए इसकी कंसिस्टेंसी इसी तरह की होनी चाहिए, बहुत ज़्यादा गाढ़ी भी नहीं और बहुत ज़्यादा पतली भी नहीं होनी चाहिए। तो ये घोल बन के तैयार हो चुकी है। तो अब हम यहाँ पे बेकिंग पाउडर और बेकिंग सोडा डालेंगे। तो एक कप सूजी लिया था मैंने, तो इसलिए हम यहाँ पे एक टेबलस्पून बेकिंग पाउडर डालेंगे और वन फोर्थ टेबलस्पून यानी एक चौथाई चम्मच बेकिंग सोडा डालेंगे। और इसी के साथ मैंने एक चम्मच यहाँ पे वाइट विनेगर डाल दिया है। अगर आप वाइट विनेगर नहीं डालेंगे तो इसकी जगह एक चम्मच नींबू का जूस डाल दीजिएगा। तो ये सब डालने के बाद हम इसे एकदम जल्दी से मिला लेना है। यहाँ पे हम देर नहीं करेंगे और मिलाते ही हम इसे केक टिन में डाल देंगे। तो ये प्रोसेस आप जितनी जल्दी करेंगे केक उतनी अच्छी बनेगी। और अब मैं इसे कढ़ाई में रख दूँगी।
और यहाँ पे जो ढक्कन है, इसके हॉल को हम थोड़ा दस मिनट के लिए ढक देंगे। और दस मिनट के बाद मैं इसे निकाल दूँगी। और यहाँ पे देखिए पूरी पचास मिनट लग गए थे मुझे और एक केक बिल्कुल हो चुकी है। यहाँ पे चाकू से हम इसे चेक कर लेंगे। तो ये बिल्कुल साफ़ आई है। तो अब मैं इसे ठंडा करूँगी। ठंडा होने के बाद हम इसे डिमोल्ड कर लेंगे और यहाँ पे हम चॉकलेट गनाश बना लेंगे। तो यहाँ पे मैंने आधे कप कोको पाउडर लिया है और एक कप चीनी लिया है और ये एक चौथाई कप वाली कप है। तो आप जितना चीनी लीजिएगा उसका आधा कोको पाउडर और उसका आधा ही हमें दूध लेना है और ये दूध नॉर्मल टेम्परेचर का है और बस इन सबको हम अच्छे से मिला लेंगे। और यहाँ पे मैंने एक चम्मच बटर भी डाला था, जिससे एकदम अच्छे से साइन आ जाएगी। और ये हमारी गनाश बनके तैयार हो चुकी है तो अब मैं केक को डिमोल्ड कर लेती हूँ। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, कितनी अच्छी फुली फुली केक बन के तैयार हो चुकी है, एकदम बेकरी की तरह। और यकीन मानिए, खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लग रही थी, सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आई थी, आपको भी पसंद आएँगे। और इसके ऊपर हम चॉकलेट गनाश डाल देंगे और यहाँ पे मैंने डेयरी मिल्क लिया है और इसे हम छोटे छोटे टुकड़े में काट लेंगे और काट के इसके किनारों में लगा देंगे। और ये एडिबल मोती है, इससे मैंने थोड़ा सा सजा लिया है। तो ये देखने में बहुत खूबसूरत लग रही थी और ये केक बन के तैयार हो चुकी है फ्रेंड्स। मुझे कमेंट्स करिएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी।
और अगर
अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मैं कोशिश करूँगी अच्छी से अच्छी वीडियो आपके साथ शेयर करूँ। और मिलते हैं अगले रेसिपी में, तब तक के लिए बाय। और यहाँ पे देखिए मैंने के, केक को कट कर लिया है और यहाँ पे देख सकते हैं इसका टेक्सचर बहुत ज़्यादा मॉइस्ट भी है और टेस्टी भी है। और ये केक हेल्दी भी होती है क्योंकि हमने इसे सूजी से बनाया है। तो आप भी अपने घर पे इसे ट्राई करिएगा। मिलते हैं।